हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? Current Affairs Today का आज 59 एपिसोड आप लोगों के बीच लेके आया हूं, जिसमें आज का जो टॉपिक है वह है आंतरिक सुरक्षा से दोस्तों, जिसमें हम लोग जानेंगे समुद्र तटीय निगरानी। आप लोगों को पता होगा कि समुद्र तटीय यानी हमारी भारत की जो तटीय रेखाएं यानी समुद्र से जो मिलती है वह लगभग 7,516 किलोमीटर लगभग वह तटीय प्रदेश है हमारे देश के, जिसमें समुद्र से लगती है। तो क्या है कि समुद्र से तटीय होने के कारण यानी सटे होने के कारण जो उनका किनारा लगता है तो वहां से क्या होगी कि बंदरगाह बना करके वहां से जो पानी के रास्ते से व्यापार होगा उस रास्ते से व्यापार किए जाते हैं। तो व्यापार के क्रम में क्या होता है कि कुछ आतंकवादी भी घुस जाते हैं हमारे भारत में, और मुंबई में जो हमला 26/11 मुंबई हमला हुआ था उन जैसे घटनाओं का भारत के साथ सामना करना पड़ता है। तो उसके पीछे क्या है कि भारत को क्या कदम उठाना चाहिए इन सब घटनाओं से बचने के लिए। उसके बाद देखेंगे कि मछली पकड़ने वाले छोटे जहाजों की निगरानी से जुड़ी परियोजनाएं कौन-कौन सी है। ठीक है दोस्तों, उसके बाद देखेंगे कि इसमें जो विभिन्न है जैसे स्वचालित पहचान प्रणाली क्या है, वाहन प्रबंधन प्रणाली क्या है उसमें है ना, रियल क्राफ्ट क्या है और बायोमेट्रिक पहचान पत्र किस तरह से किए जाते हैं, Indo Pacific maritime domain awareness क्या है, उसके बाद समुद्र तटीय सुरक्षा का महत्व क्या है और अन्य प्रयास क्या है। इन सब मुद्दों को आज के इस वीडियो में जानेंगे। तो चर्चा में क्यों है, तो देखते हैं कि हाल ही में भारत के समुद्री तटों पर छोटे जहाजों की निगरानी के लिए शुरू की गई परियोजनाओं में प्रगति देखने को मिली है। तो अब किस तरह से परियोजनाओं की प्रगति हुई है, किस तरह से परियोजनाएं वहां पे विकसित किए जा रहे हैं समुद्र तटीय भागों में, इन सभी को आज की इस वीडियो में देखेंगे। तो इस टॉपिक को और अच्छे से समझने के लिए इसे जो संभावित प्रश्न है उसको देख लेंगे तो इस टॉपिक को समझना और आसानी हो जाएगा। तो है कि, कि <clears throat> भारत की विशाल समुद्री सीमा के कारण है ना, आंतरिक सुरक्षा यानी आंतरिक सुरक्षा के लिए उत्पन्न होने वाली चुनौतियों पर संक्षिप्त टिप्पणी करते हुए इससे निपटने के प्रयास पर चर्चा कीजिए। तो दोस्तों, अगर आप यूपीएससी या विभिन्न स्टेट पीसीएस की तैयारी करते हैं तो क्या होगा कि आपको जीएस के पेपर जो चार पेपर है वो तो मोस्टली सभी जितने भी है पीसीएस हो या यूपीएससी हो सभी में चार पेपर जीएस के होते हैं। उसके बाद जो ऑप्शनल का ऑप्शन आता है वो अलग हो गया, ठीक है कि स्टेट पीसीएस में अलग होते हैं वो, लेकिन जीएस के जो चार पेपर है उसके साथ आपको चारों के साथ Current Affairs को कैसे रिलेट करना है, कैसे इंटीग्रेट करना है, इन सभी को अच्छे से पढ़ेंगे तभी आपको समझ में आएगा कि कौन से सिलेबस में कौन से मतलब टॉपिक को ऐड करे, इसके लिए आपको पढ़ना पड़ेगा दोस्तों। तो क्या है कि ये जो <clears throat> दृष्टि के द्वारा जो magzine दिए जाते हैं इसमें विभिन्न जीएस के चारों पेपर के जो इसमें जो रिलेटेड टॉपिक है वो सभी है जो Current Affairs से जो यानी जो घटनाएं घटती है, ठीक है, जो यूपीएससी दो साल के, तीन साल के, एक साल के अंदर वाले क्वेश्चन जो पूछते हैं, जो संभावित घटनाएं होती है, उन सभी का जिक्र इसमें प्रति मंथ मिलता है दोस्तों। तो वो क्या हुआ कि हम ना जो magzine मिलता है उसके हर एक टॉपिक को एपिसोड के माध्यम से youtube पे अपलोड करते हैं। तो अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले, जिससे जो मेरे आने वाली हर वीडियो आप तक पहले पहुंचेंगे दोस्तों और आप इसका लाभ उठा सकेंगे। तो चलते हैं। तो प्रमुख बिंदु क्या है? तो इसके तहत 26/11 के मुंबई हमलों के बाद शुरू किए गए तटीय सुरक्षा उपाय के हिस्से के रूप में 20 मीटर से कम लंबाई वाले छोटे मछली पकड़ने वाले जहाजों पर ट्रांसपोंडर स्थापित करने की एक विलंबित परियोजनाओं में अब प्रगति हो रही है। उसके बाद है कि इस परियोजना की शुरुआती चरण में पहले केवल 5000 जहाजों पर ट्रांसपोंडर लगाए जाएंगे। ट्रांसपोंडर क्या है इसके बारे में भी जानेंगे वीडियो में। तो दोस्तों क्या है कि ये जो बात सब है ना, जो लिखा हुआ है, जो तथ्य लिखा हुआ है, हम इसको ज्यादा समझाएंगे नहीं। उसके पीछे कारण है क्या कि एक तो वीडियो लंबी हो जाएगी और एक ये है कि आप यूपीएससी या स्टेट पीएससी की तैयारी करते हैं तो आप एक मैच्योरिटी उतने उम्र के हो गए, यानी 18 प्लस हो गए, जिससे आप में मैच्योरिटी तो आ ही गया होगा। टॉपिक को समझने में तो आपके पास उतनी परिपक्वता आ ही गई होगी, क्योंकि आप या तो ग्रेजुएशन में होंगे या ग्रेजुएशन कर चुके होंगे। तो ये है कि, कि आपको अंडरस्टैंडिंग करने की जो क्षमता है, एनालाइज करने की जो क्षमता है वो आ गया होगा। तो ये जो बात है, ये जो तथ्य है जो लिखा हुआ है आप तक नहीं पहुंच पाता है। तो क्या है कि हम अपनी आवाज दे करके यहाँ पे जो लिखा हुआ, जो चीज लिखा हुआ वो बोल करके आप तक पहुंचाने की कोशिश करते हैं, जिससे आप लोग खुद शॉर्ट नोट बना करके इसका एनालिसिस करें, जिससे आप लोगों को टॉपिक को बेहतर समझने में और आसानी होगा। उसका देखते हैं कि अगला पॉइंट की ध्यातव्य है कि वर्तमान में करीब 3 लाख पंजीकृत मछली पकड़ने वाली नौकाएं या छोटे जहाज है, जिनमें से लगभग 2.5 लाख यानी 20 मीटर से कम के हैं। <clears throat> क्या है कि जो मतलब क्या है कि समुद्र में जो मछली पकड़ती है नौकाएं, नौकाएं से लोग जा करके या छोटे जहाज से, जिसमें क्या है कि लगभग 3 लाख पंजीकृत नौकाएं हैं, मतलब या जहाज है छोटे, ठीक है, जिसमें जो है दो लाख पा-, दो लाख पचास हजार लगभग है ना, वह 20 मीटर से कम के है, यानी उसकी जो ऊंचाई है वह 20 मीटर से कम है। उसके बाद अगला जो है कि मछली पकड़ने वाले छोटे जहाजों की निगरानी से जुड़ी परियोजनाएं, ठीक है, तो स्वचालित पहचान प्रणाली, इसके लिए क्या है कि वर्ष 2008 में हुए 26/11 के मुंबई आतंकवादी हमलों के बाद 20 मीटर से अधिक ऊंचाई के सभी जहाजों के लिए एक स्वचालित पहचान प्रणाली ऑटोमेटिक आइडेंटिफिकेशन सिस्टम AIS अनिवार्य कर दिया गया था। उसके बाद अगला पॉइंट है कि यह निर्णय तटीय सुरक्षा से संबंधित मुद्दों को देखने के लिए स्थापित कैबिनेट सचिव की अध्यक्षता में बनी समुद्री एवं तटीय सुरक्षा को मजबूत करने पर राष्ट्रीय समिति द्वारा लिया गया था। उसके बाद अगला जो पॉइंट है वह हालांकि 20 मीटर से कम के जहाजों के लिए प्रक्रिया में अधिक प्रगति देखने को नहीं मिली है। उसके बाद है कि वाहन प्रबंधन प्रणाली क्या है। तो वाहन प्रबंधन प्रणाली व्हीकल मैनेजमेंट सिस्टम VMS में उपयोग की गई उन्नत तकनीक की दो तरफा संचार को सक्षम बनाती है, जिसमें है पिछले वर्ष गुजरात और तमिलनाडु के तटों पर भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन ISRO Indian satellite research organisation के एक संचार उपग्रह पर इसका परीक्षण किया गया था। अगला पॉइंट है कि VMS व्हीकल मैनेजमेंट सिस्टम के वाणिज्यिक उत्पादन के लिए इसकी प्रौद्योगिकी को चार कंपनियों को सौंप दिया गया है। उसके बाद है कि रियल क्राफ्ट यानी registration and licensing of fishing craft क्या है। तो फिशिंग करने के लिए जो लाइसेंस दिया जाते हैं उसके बारे में कह रहे हैं कि online registration and licensing of fishing craft के निर्माण से भारत बड़ी संख्या में मछली पकड़ने वाले जहाजों के सत्यापन तथा उनकी निगरानी की प्रक्रिया काफी आसानी हुई है। उसके बाद है कि बायोमेट्रिक पहचान पत्र, तो इसके लिए क्या है कि समुद्र में मछली पकड़ने वाले जहाजों के चालक दल की पहचान बायोमेट्रिक सत्यापन को सक्षम करने के लिए उन्हें बायोमेट्रिक पहचान पत्र और समुद्री सुरक्षा एजेंसियों को कार्ड रीडर जारी किए गए हैं। उसके बाद क्या है कि Indo Pacific maritime domain awareness, क्या होगा कि अंतर्राष्ट्रीय समुद्र क्षेत्र में मैरीटाइम डोमेन अवेयरनेस के प्रयासों के हिस्से के रूप में क्वाड समूह द्वारा टोक्यो शिखर सम्मेलन 2022 में डार्क शिपिंग को ट्रैक करने और हिंद हिंद प्रशांत में तीन महत्वपूर्ण क्षेत्रों प्रशांत द्वीप समूह, दक्षिण पूर्व एशिया और दक्षिण महासागर क्षेत्र को एकीकृत करते हुए इस क्षेत्र में निगरानी तंत्र को मजबूत करने के लिए Indo Pacific maritime domain awareness पहल की शुरुआत की गई थी। उसके बाद है कि समुद्र तटीय सुरक्षा का महत्व क्या है। <clears throat> तो भारत के पास लगभग 7,516 किलोमीटर लंबी समुद्री तटरेखा के साथ लगभग 1200 से अधिक अपतटीय द्वीप है। यानी कह रहा है कि भारत के पास जो लगभग समुद्र तटीय जो भाग है वह 7516 है, ठीक है, जिसमें लगभग 1200 से अधिक अपतटीय द्वीप है। और द्वीप जो छोटे छोटे द्वीप है वह लगभग कितने हैं, 1200 के करीब है, जो इस व्यापक प्राकृतिक संसाधन प्रदान करने के साथ विश्व के अन्य हिस्सों से व्यापार करने की क्षमता प्रदान करते हैं। उसके बाद अगला पॉइंट है कि भारत की 9 राज्य एवं 4 केंद्र शासित प्रदेश समुद्री सीमा साझा करते हैं। दोस्तों आप जो देखेंगे कि जो चार, ये क्या है, चार जो केंद्र शासित प्रदेश है वो तो समुद्र में ही है, ठीक है। उसके बाद क्या है कि 9 राज्य जो है भारत के, वह क्या है कि समुद्री सीमा साझा करते हैं। जैसे आप ऊपर से देखेंगे यहाँ पे, जैसे कि भारत के नक्शा अगर आप जानते हैं बनाना, तो वहां पर देखेंगे कि ऊपर गुजरात हो गया, उसके बाद महाराष्ट्र, महाराष्ट्र हो गया, गोवा हो गया, कर, कर्नाटक हो गया, है ना, और उसके बाद क्या है, केरल हो गया, केरल के बाद इधर तमिलनाडु हो गया, तमिलनाडु के बाद इधर क्या हो गया, <clears throat> इधर आंध्र प्रदेश हो गया, और उड़ीसा हो गया, और पश्चिम बंगाल। इस तरह से देखेंगे तो आप <coughs> आपको पता चल जाएगा कि अगर नक्शे बनाए होंगे ना तो आपको पता चल जाएगा कि कहाँ कितने नौ राज्य कहाँ कैसे है, ठीक है। उसके बाद आगे, आगे जो देखते हैं कि और देश की लगभग 14.2% आबादी तटीय जिलों में रहती है। इसके अतिरिक्त देश कुल व्यापार का 95% जो है मात्रा के आधार पर या लगभग 67% मूल्य के आधार पर हिस्सा समुद्री परिवहन से होकर गुजरता है। जिसमें क्या है कि कुल व्यापार जो किए जाते हैं भारत के द्वारा अन्य देशों के साथ, जिसमें 95% जो है वह हिस्सा समुद्री परिवहन से होकर गुजरता है। जिसमें अगला पॉइंट है कि 26/11 के हमलों के दौरान समुद्री मार्ग के प्रयोग ने देश की समुद्री सीमा के सुभेद्यता को रेखांकित किया, ठीक है। उसके बाद अन्य प्रयास क्या हो सकते हैं इसमें जो देश एवं राज्य के द्वारा जो उठाए गए कदम हो सकते हैं, वह है कि समुद्री सुरक्षा को, को सुनिश्चित करने के लिए पुलिस द्वारा गश्ती नावों की संख्या बढ़ाने के साथ 200 से ज्यादा तटीय पुलिस चौकियों की स्थापना की गई। उसके बाद क्या है अगला कि तटीय निगरानी नेटवर्क क्या हो सकते हैं, तो देश की विशाल तटीय रेखा के साथ तटीय निगरानी नेटवर्क स्थापित किया गया है और इसके पहले चरण में 26 रडार की स्थापना की जा चुकी है। इसके बाद अगला पॉइंट है कि संयुक्त तटीय गश्त भारतीय तट रक्षक बल एवं कोस्टल पुलिस के समन्वय के माध्यम से संयुक्त तटीय गश्त का आयोजन किया जाता है। अगला पॉइंट है कि एक्सरसाइज सी विजिल, है ना, तटीय सुरक्षा मतलब तटीय रक्षा अभ्यास सी विजिल ट्वेंटी ट्वेंटी मतलब ट्वेंटी टू के तीसरे संस्करण का आयोजन 15 से 16 नवंबर 2022 को किया गया। इससे भारत की सबसे बड़ी तटीय सुरक्षा मतलब रक्षा ड्रिल के रूप में जाना जाता है। और भारत के सबसे जो सबसे बड़ी तटीय सुरक्षा मतलब रक्षा ड्रिल के रूप में कौन है, तो सी विजिल 22, ठीक है। उसके बाद है क्या कि यह अभ्यास भारतीय नौसेना को हर दो वर्ष में आयोजित किए जाने वाले theatre level readiness operation exercise T R O P X ट्रोपेक्स के लिए आधार प्रदान करता है। ट्रोपेक्स, तो ट्रोपेक्स क्या है, तो यह भारतीय नौसेना को हर दो वर्ष में क्या है कि एक अभ्यास के लिए एक थिएटर लेवल मतलब यह आधार प्रदान करता है, जिसका फुल फॉर्म होता है theatre level readiness operation exercise. उसके बाद आगे के जो देखते हैं पॉइंट वह क्या है, तो इस राष्ट्रीय स्तर के तटीय रक्षा अभ्यास की अवधारणा वर्ष 2018 में 26/11 आतंकी हमले के बाद से समुद्री सुरक्षा बढ़ाने की दिशा में स्थापित किए गए विभिन्न उपायों को कार्यान्वित करने के लिए की गई थी। इस अभ्यास के पहले संस्करण को जनवरी 2019 में आयोजित किया गया था। उसके बाद अगला है जो है पॉइंट की अभ्यास सागर कवच। 26/11 के आतंकी हमलों के बाद ऑपरेशन सागर कवच को भारतीय नौसेना और तटरक्षक बल और स्थानीय पुलिस जैसी सुरक्षा एजेंसियों के बीच समन्वय में सुधार करने के लिए शुरू किया गया था। तो दोस्तों इस तरह से यह टॉपिक कंप्लीट हुआ। कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताएं और आंतरिक सुरक्षा से जो घटनाएं हैं वो हम सभी आपके साथ वीडियो लेके आएंगे। दोस्तों अगर आप सच में यूपीएससी या बीपीएससी की तैयारी करते हैं या विभिन्न स्टेट पीसीएस की तैयारी करते हैं तो आप ये चैनल आपके लिए एक बेहतर आधार है जो Current Affairs उपलब्ध करा सकता है। तो इस स्टेज पे जुड़ने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा कि चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और इसके जो पीडीएफ है, पीडीएफ लेने के लिए आपको जो मेरे यू, आप YouTube चैनल के अबाउट में जाएंगे तो वहां क्या है लिंक दिया गया है, वहां जाकर के आप क्या कर सकते हैं, पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। जय हिंद।